Hello dear students, good morning. आज हम RBSE राजस्थान बोर्ड history का चैप्टर सेकंड का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो अपने आज करेंगे चोलकालीन कला एवं साहित्य की विवेचना कीजिए। चोल कला क्या था? देखो, चोल कला में पौराणिक, शैव एवं वैष्णव धर्मों का पुनर्जागरण हुआ था। ठीक है, चोल स्वयं शैव धर्म धर्मानुयायी थे। उन्होंने विशाल राजप्रसाद, कृत्रिम झीलें, विस्तृत बांध, सुंदर नगर, धातु एवं पाषाण की मूर्तियां तथा भव्य मंदिरों का क्या क्या था, निर्माण करवाया था। चोल काल के समय में मंदिर, मूर्तिकला, चित्रकला में महत्वपूर्ण प्रगति हुई थी। ठीक है, अब मंदिरों में क्या था, मंदिर चोल मंदिरों में का निर्माण द्रविड़ शैली के अंतर्गत हुआ था। कौन सी शैली थी? द्रविड़ शैली के अंतर्गत हुआ था। ठीक है, चोलों के द्वारा निर्मित मंदिरों की मुख्य विशेषताएं विशाल व वर्गाकार विमान, मध्य में विस्तृत आंगन हो गया, ठीक है, मंडप हो गया, ठीक है, मध्य में क्या था, विस्तृत, मध्य में विस्तृत आंगन हो गया, ठीक है, बीच में फिर मंडप आ गया, अंतराल सजावट, उसके आसपास क्या किया, सजावट के लिए पारस्परिक सिंह, विकेट तथा संयुक्त स्तंभों का क्या था, प्रयोग आदि है। प्रारंभिक चोलों चोल शैली का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण क्या है, चोल शिवर मंदिर है। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, गंगईकोंड चोलपुरम का मंदिर तात्कालीन वास्तुकला के क्या थे, श्रेष्ठ नमूने हैं। ठीक है, चोल काल का प्रारंभ इंडो चीन तथा सुदूर पूर्व के देशों पर पड़ा, जिसका प्रमुख उदाहरण क्या था, अंकोरवाट का महान मंदिर है। किसका है? अंकोरवाट का महान मंदिर है। ठीक है, उसके बाद है मूर्तिकला। मूर्तिकला में क्या था, चोल काल में चित्रकला का भी विकास हुआ। किसका हुआ? चित्रकला का क्या हुआ, विकास हुआ। इस युग में मंदिरों की दीवारों पर अनेक सुंदर चित्र बनाए थे। ठीक है, अधिकांश चित्र क्या था, बृहदेश्वरी मंदिर की दीवारों पर उत्कीर्ण मिलते हैं। ठीक है, चोल चित्रकला का पल्लव पांडव शाखा का ही एक विकसित विकसित रूप है। किसका है? पांडव शाखा का ही एक विकसित रूप है। राजा प्रथम ने अपनी धर्म सहिष्णु सिंहासन होने का परिचय राजेश्वर मंदिरों की दीवारों पर बौद्ध प्रतिमाओं का निर्माण करवाकर दिया था। ठीक है, चोल साहित्य क्या है, चोल शासक शिक्षा एवं साहित्य के संरक्षक थे। ठीक है, इस काल में तमिल भाषा साहित्य का क्या क्या हुआ था, विकास हुआ था।
ठीक है, अब इसे चोल काल में आदि प्रमुख ये प्रमुख ग्रंथ थे, कौन कौन जी इनकी रचना की थी, ये सारे कौन से थे ग्रंथों के आपके नाम थे। ठीक है, चोल शासक के प्रमुख ग्रंथ जो थे ये सारे ग्रंथ दिए इनकी रचना हुई थी। अब नेक्स्ट है चोल की वंश की उपलब्धियाँ। चोल वंश की उपलब्धियाँ क्या थी? चोल वंश की मुख्य उपलब्धियाँ उसका स्थानीय स्वशासन, क्या था उसका? स्थानीय स्वशासन, नौसेना, तमिल ग्रंथ, विशाल क्या मंदिर और मूर्तियाँ हैं। इसी कारण दक्षिण भारत के इतिहास में यह काल काल एवं महत्वपूर्ण, यह भारत के दक्षिण भारत के इतिहास में यह काल एवं महत्वपूर्ण स्थान रखता है। सांस्कृतिक विकास की दृष्टि से चोल वंश भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण युग का परिचय है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कल्हण की राजतरंगिणी। ठीक है, कल्हण की राजतरंगिणी पर, पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए। आपका क्वेश्चन छोटा भी आ सकता है, ये चार नंबर का भी आ सकता है। कल्हण की राजतरंगिणी या एवं कश्मीर का इतिहास, इसमें क्या है? राजतरंगिणी, राजतरंगिणी कल्हण द्वारा रचित एक संस्कृत ग्रंथ है। कौन सा ग्रंथ है ये? संस्कृत ग्रंथ है, जिसकी रचना ग्यारह ग्यारह सौ सैंतालीस से ई से ग्यारह सौ उनचास ईस्वी के बीच हुई थी। ठीक है, भारतीय इतिहास कल्हण की राजतरंगिणी पहली प्रणयिक पुस्तक मानी जाती है। ठीक है, राजतरंगिणी में कुल आठ तरंग और क्या आठ तरंग और संस्कृत में कुल अठहत्तर सौ छब्बीस श्लोक है। क्या सात हज़ार आठ सौ छब्बीस श्लोक है। ठीक है, कल्हण ने राजतरंगिणी की रचना लाहौर वंश के अंतिम शासक जय सिंह के समय में की थी। किसके समय में की थी? अंत लाहौर वंश के अंतिम शासक कौन था? जय सिंह के समय की थी। राजतरंगिणी का शाब्दिक अर्थ क्या था? राजाओं की नदी, जिसका भावार्थ है राजाओं का इतिहास या समय पर्व है। क्या है? राजाओं का इतिहास या समय पर्व है। ठीक है, कश्मीर का इतिहास, कश्मीर का इतिहास में राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास वर्णित है। किसमें है? राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास वर्णित है। इससे प्राचीन समय महाभारत काल से लेकर बारहवीं शताब्दी तक का कश्मीर का इतिहास है। राजतरंगिणी के प्रथम तरंग में बताया गया है कि सबसे पहले कश्मीर में पांडवों, सबसे पहले क्या था कश्मीर में पांडवों के सबसे छोटे भाई सहदेव ने राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, और उस समय कश्मीर में वैदिक धर्म ही प्रचलित था। कौन सा धर्म था उस समय? वैदिक धर्म ही प्रचलित था। फिर दो सौ तिहत्तर ईस्वी में पूर्व कश्मीर में बौद्ध धर्म का क्या था? आगमन हुआ था। ठीक है, कश्मीर के इतिहास पर आधारित इस युग की रचना में कल्हण ने ग्यारह सूत्रों का क्या किया था? सहयोग लिया था। कितने सूत्रों का लिया था? ग्यारह सूत्रों का, ग्यारह ग्रंथों का क्या लिया था इसमें? सॉरी, सहयोग लिया था, जिसमें केवल नील नीलमत पुराण ही अब उपलब्ध है। कौन सा पुराण उपलब्ध है? नीलमत पुराण ही अब उपलब्ध है। समय कल्हण ने राजतरंगिणी में कहा है कि एक सच्चे इतिहास लेखक की वाणी को न्यायाधीश के समान रंग देश विनिमुक्त होना चाहिए, ठीक है, तभी उसका क्या होगा, प्रशासन होता है। नेक्स्ट देखो, विजयनगर साम्राज्य का उदय, कला एवं साहित्य का विकास। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? संगम के पुत्रों हरिहर तथा बुक्का के द्वारा तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की गई थी। दक्षिण भारत में तुग, तुगलक सत्ता के विरुद्ध होने वाली राजनीतिक तथा सांस्कृतिक आंदोलन के परिणाम स्वरूप इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। ठीक है, विजयनगर क्या स्थापना हुई थी। विजयनगर नगर राज्य मध्य युग का प्रथम क्या था? हिंदू साम्राज्य था। ठीक है, विजयनगर का शाब्दिक अर्थ क्या था? जीत का शहर हो गया। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य का नाम तुंगभद्रा नदी के, कौन सी नदी है? तुंगभद्रा नदी के दक्षिणी किनारे पर स्थित इसकी राजधानी के नाम पर पड़ा था। ठीक है, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर के बारे में लिखा है कि कौन सा फारसी यात्री अब्दुल अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर के, के बारे में लिखा है कि विजयनगर उसे दुनिया के सबसे भव्य शहरों में से एक लगा था। क्या है? सबसे दुनिया के सबसे भव्य शहरों में से एक लगा। मोहम्मद तुगलक द्वारा हरिहर एवं बुक्का को युद्ध में बंदी बनाए जाने के पश्चात दोनों ने इस्लाम धर्म का क्या ग्रहण कर लिया था। ठीक है, नेक्स्ट है विधारायण नामक विधारायण नामक संत ने हरिहर और बुक्का को हिंदू धर्म में पुनः दीक्षित किया तथा उन्हें स्वतंत्र हिंदू राज्य हेतु प्रेरित किया था। हरिहर और बुक्का ने अपनी अपने पिता के नाम पर ही संगम राजवंश की क्या की थी? स्थापना की थी। ठीक है, अब है संगम राजवंश तेरह सौ छत्तीस से तेरह सौ छत्तीस ईस्वी से चौदह सौ छियासी ईस्वी तक। हरिहर प्रथम एवं बुक्का प्रथम दोनों ने सम्राट व महाराजा धीराज की उपलब्धियाँ धारण नहीं की। ठीक है, क्या क्या था? हरिहर प्रथम एवं बुक्का प्रथम, ये दोनों प्रथम थे। दोनों ने सम्राट महाराजाधिराज की उपलब्धियाँ धारण नहीं की और केवल साम्राज्य विस्तार का नीति ही अपनाई थी। ठीक है, उसके बाद है साम्राज्य विस्तार की नीति ही अपनाई थी।
हरिहर प्रथम, ठीक है, तेरह सौ छत्तीस ईस्वी से तेरह सौ छप्पन ईस्वी में। हरिहर प्रथम कब आया था? तेरह सौ छत्तीस से तेरह सौ छप्पन ईस्वी में। हरिहर प्रथम संगम वंश का क्या था? प्रथम शासक था। हरिहर प्रथम ने अनेगोंडी के स्थान पर प्राचीन नगर विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, हरिहर प्रथम ने तेरह सौ छियालीस ईस्वी तक होयसल का सारा प्रदेश विजयनगर में मिला लिया था। क्या था? होयसल का सारा प्रदेश जो विजयनगर में मिला लिया था। फिर उसके बाद था बुक्का प्रथम तेरह सौ छप्पन ईस्वी से तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी तक। हरिहर प्रथम के बाद बुक्का प्रथम शासक बना था। कौन बना था? हरिहर के बाद कौन बना था? बुक्का प्रथम शासक बना था। बुक्का ने वेद मार्ग प्रतिष्ठ पाठक की उपाधि धारण धारण की थी। ठीक है, सर्वप्रथम बुक्का प्रथम ने कृष्ण नदी को बहमनी बहमनी तथा विजयनगर साम्राज्य के मध्य की क्या की थी? सीमा माना था। ठीक है, बुक्का प्रथम की मृत्यु के बाद हरिहर द्वितीय क्या कौन बना था? शासक बना था। अब हरिहर द्वितीय, हरिहर द्वितीय का तेरह सौ उनहत्तर ईस्वी से उनासी ईस्वी से तेरह चौदह सौ छः ईस्वी तक। ठीक है, कौन आया था? हरिहरि हरिहर द्वितीय आया था। कौन आया था? हरिहर द्वितीय तेरह सौ उनहत्तर ईस्वी से चौदह सौ छः ईस्वी में आया था। हरिहर द्वितीय ने महाराधिराज महाराज राजधिराज की तथा राज परमेश्वर की उपाधियाँ धारण की थी। हरिहर द्वितीय ने श्रीलंका के राजा के खिलाफ सैनिक अभियान किए तथा गोवा के दो भा, दो भाल के अतिरिक्त इसने चोल एवं खरपटन पर क्या किया था? कब्जा कर ले लिया था। देवराय प्रथम चौदह सौ छः ईस्वी से चौदह सौ बयालीस ईस्वी। उसके बाद कौन आया था? देवराय प्रथम चौदह सौ छः ईस्वी से चौदह सौ बाईस ईस्वी में। देवराय प्रथम का फिरोज शाह के साथ क्या था? युद्ध हुआ, जिसमें देवराय प्रथम क्या हुआ था? पराजित हो गया। चौदह सौ दस ईस्वी में, ठीक है, चौदह दस ईस्वी में देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर क्या था? बाँध बनवाया था। कौन सी नदी पर? तुंगभद्रा नदी पर क्या था? बाँध बनवाया तथा नहरें निकालवाई, जिसके फलस्वरूप राजधानी में जल का अभाव समाप्त हो गया था। देवराय प्रथम के शासनकाल में ही ही इटली के का यात्री निकोलो कॉन्टी विजयनगर की यात्रा पर आया था। ठीक है, इटली का यात्री था। ठीक है, निकोलो कॉन्टी कौन था? विजयनगर की यात्रा पर आया था। 1422 ईस्वी में देवराय प्रथम की मृत्यु के बाद 1422 ईस्वी से 1426 ईस्वी तक वीर विजय का शासक बना था। ठीक है, नेक्स्ट है देवराय द्वितीय। देवराय द्वितीय वीर विजय का पुत्र था। किसका पुत्र था? देवराय द्वितीय वीर विजय का पुत्र था। देवराय द्वितीय को इमाडीदेव राय की भी कहा जाता था। ठीक है, अभिलेखों में देवराय द्वितीय को गज बैठकर हाथियों की, हाथियों का शिकारी कहा गया है। ठीक है, देवराय द्वितीय स्वयं विधान तथा विधानों का महान संरक्षक था। देवराय द्वितीय के दरबार में तुलुग कवि श्रीनाथ रहा था तथा इसके समय फारस का दूत अब्दुल रज्जाक विजयनगर भ्रमण के लिए आया था। देवराय द्वितीय ने मुसलमानों के को मस्जिद के निर्माण की स्वतंत्रता दी थी। किसने दी थी? देवराय द्वितीय ने मुसलमानों को मस्जिद के निर्माण की स्वतंत्रता दी थी। देवराय द्वितीय ने दो संस्कृत ग्रंथों सुधानिधि एवं बादरायण के ब्रह्मसूत्र पर टीका लिखी थी। ठीक है, मालिका अर्जुन चौदह सौ छियालीस ईस्वी से चौदह सौ पैंसठ ईस्वी तक। ठीक है, मल्लिकार्जुन देवराय द्वितीय के बाद शासक बना था। इसे प्रौढ़ देवराय के नाम से भी जाना जाता है। विरूपाक्ष द्वितीय कब आया था ये? चौदह सौ पैंसठ ईस्वी से चौदह सौ पचासी ईस्वी। संगम वंश का अंतिम शासक कौन था? विरूपाक्ष द्वितीय था। ठीक है, विरूपाक्ष द्वितीय था ये। विरूपाक्ष द्वितीय को हराकर नरसिंह सुलभ राज सिंहासन पर बैठा और एक नए सुलभ वंश की क्या थी? नींव डाली है। ठीक है, उसके बाद कौन था? सालुव वंश चौदह सौ पचासी ईस्वी से पंद्रह सौ पाँच ईस्वी तक। ठीक है, यह था संगम वंश के अंतिम शासक विरूपाक्ष द्वितीय को हराकर नरसिंह सालुव राज सिंहासन पर बैठा था। नरसिंह सालुव ने अपने अल्पवयस्क पुत्र के संरक्षण में नरसा नायक को क्या की थी? नियुक्त किया था। अवसर मिलते ही नरसा नायक ने विजयनगर साम्राज्य की क्या थी? वास्तविक सत्ता को अपने हाथों में ले ली थी। नरसा नायक के बेटे ने पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में सुलभ नरेश की क्या कर दी थी? हत्या कर दी। सेवें सिंहासन पर अधिकार कर लिया था और तुलुव वंश की क्या की थी? स्थापना की थी। उसके बाद तुलुव वंश लास्ट कौन सा था? तुलुव वंश 1505 ईस्वी से पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी तक। कब था? 1505 ईस्वी से 1570 ईस्वी तक। तुलुव वंश का महान शासक कौन था? कृष्ण देव राय था। ठीक है, नेक्स्ट अपने ये कृष्ण देव राय की उपलब्धियां को बताइए, ये अपने कल स्टार्ट करेंगे। Thank you, have a nice day.